आज मैं बना रही हूँ मोटे वाले हरे मिर्च के पकौड़े। ये पकौड़े बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है Kanti Easy Kitchen में। तो यहाँ पे हमने 6 मोटे वाले हरे मिर्च लिए हैं। ये मिर्चें तीखे नहीं होते हैं और इसमें बीज भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है और इसके अचार और पकौड़े दोनों ही बनते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पे हमने मिर्चों को धो करके और एक कपड़े से पोंछ करके ले लिया है और चीरा लगा करके ऊपर से चीरा लगाएं लंबाई में और उसमें हमने थोड़ा थोड़ा नमक लगाई है और नींबू। इस ट्रिक के साथ आप लोग ये हरे मिर्ची की पकौड़ी बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। एक बार आप लोग बना के ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब इसके पकौड़े बनाने के लिए घोल बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी बेसन लिए हैं यानी ग्राम फ्लोर और 2 चम्मच राइस फ्लावर यानी चावल का आटा और आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर और 1/4 चम्मच गरम मसाला, हल्दी, नमक और थोड़े से लहसुन का पेस्ट लिए हैं और अजवाइन क्रश करके और थोड़े से मैंने लाल मिर्च पाउडर भी मिलाए हैं। ये सभी मसालों के वजह से बहुत ही टेस्टी पकौड़े बनेंगे। तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके और एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। अगर आप लोगों के पास राइस फ्लावर ना हो तो सूजी मिला सकते हैं पकौड़ों को क्रिस्पी बनाने के लिए। तो यहाँ पे अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इतना ना तो ज़्यादा गाढ़ा बनाना है और ना ही ज़्यादा पतला। अगर आपका घोल पतला हो जाए तो थोड़ा सा बेसन मिला करके उसकी कंसिस्टेंसी ठीक कर लें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फेंटते हुए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और इसे 5 से 7 मिनट अच्छे से फेंट लेना है और इस तरह के कंसिस्टेंसी का घोल तैयार कर लेना है। तो बेसन का बेटर यहाँ पे तैयार हो चुका है। तो अब चलिए इसमें मिर्चें डिप करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मिर्चें अच्छे से इसमें कोट हो गए हैं बेसन में। और फिर अब एक साइड हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए। उसमें तेल डाल के गरम करेंगे और उसमें पकौड़े डाल करके उलट पलट करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यकीन मानिए दोस्तों, ये मिर्ची की पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप चाहें इसको दाल चावल के साथ खाएं या चाय के साथ खाएं, जैसे मर्ज़ी आपकी, इंजॉय करें। तो बहुत ही टेस्टी यहाँ पे पकौड़े बन के तैयार हैं। इसी तरह से सारे पकौड़े फ्राई कर लेने हैं। तो बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बने हैं। तो चलिए अब हम इसे खा करके सुना देते हैं कि ये कितनी क्रिस्पी बनी है। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.